पाकिस्तान किसी का भी सगा नहीं है, वहाँ किसी की चलती है तो वो सिर्फ आमी की खबरदार में अब हम पाकिस्तान के फरजी लोकतंत्र के fix election का का whistleition करेंगे जिसे पाकिस्तानी सेना ने पहले से ही तय कर दिया कि किसकी सरकार बनेगी, कौन प्रधान मंतरी होगा, कौन चुनाव लड़ेगा, कौन नहीं लड़ेगा, जो भी बात नहीं मानेगा, उसे डराया धमकाया जाएगा. पाकिस्तान के उस चुनाओं का सच जो 25 जुलाई को होने वाला है, किसी और के लिए जगे नहीं, क्योंकि पाकिस्तान की सेना ने अपना प्यादा पी-एम पहले ही चुन लिया, नाम है इमरान खान, जिनके लिए इलेक्शन एजेंट पाकिस्तानी सेना के जनरल बन चुके हैं. यह पाकिस्तान के पूर्व प्रदान मंत्री नवाज शरीव हैं, जिन से आर्मी के जनरल जज़ों के जरीए पहले ही बदला ले चुके हैं. अब हर उस पार्टी के कैंडिडेट को दरा धमकाने और पार्टी छोड़ने के लिए मजबूर करने में पाकिस्तानी सेना के अफसर और आईएसाई एजेंट लगें, जो इमरान खान के रास्ते में रुकावट बन सकते हैं. हमारी पार्टी के लोगों पर तमाब सूबों में, खेवर पक्तुनफा में, सिंध में, पंजाब में, कुछ लोगों को तरगीद दी गई और कुछ को धंक्या दी गई कि वो पार्टी वफादारी पद्दीद करें या आजाद उमीदवार के तोर पर इंतिखाब करें. शिकायात बड़ी आई हैं, लेकिन तीन शिकायात नामों के साथ आई हैं. बेर एसकुए खान से हमारी पार्टी के सुबाई जेनरल सेकेटरी ने बाजाबता तोर पर हमको लिखा, कि वहां पर सिक्यूरिटी अधारे के करनल साथ जिनका नाम करनल मुईस है, करनल मुईस हैं, सिंध में करनल अबिद अलिशा का नाम लिए गया है, और सिंध बदी में मेजर शहजाद का नाम लिए गया है, आबिद अलिशा है, और इसके अरावा और बहुत सार है ये कि हम हमारे पास बाजाबता तोर पर आगे हैं पाकिस्तान में अवाज शरीफ की पाटी हो या फिर बेनजीर भुटो के बेटे बिलावल भुटो की पाटी वो खुलकर पाकिस्तानी सेना के अफसर और आईएसाई के लोगों के नाम ले रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तानी सेना का सिस्टम उनके उम्मिद्वारों को धमका रहा है ताकि इमरान खान को पी-एम की कुरसी पर बिठाया जाए इमरान खान पाकिस्तानी सेना के नए लाट ले जिनके लिए वो पूरा जोर लगाए पाकिस्तानी सेना ने इस इलेक्शन को इमरान खान के लिए फिक्स कर दिया है साहे तीन लाग के करीब फौर्ज इलेक्शन के लिए लगा दी है हर पॉलिंग बूत के अंदर तक दो-दो पाकिस्तानी सेना के जवान तैनात रहेंगे ठपों की तैयारी हो चुकी है यह बात ठीक है कि हर इंतखाब पे इतराद उक्तरा है लेकि जियात तर इंतखाबात में यह भी इतराद उक्तरा है कि फौज ने इलेक्शन में धानली की जैसे कि जाहुलक के जमाने में जैसे जियरल मुशरफ के जमाने में ऐसा हुआ है और इसके इतराद अब तो किसी चल रहे हैं और जिनोंने की वो रिमान भी लिया है इस मुलक के अलेक्शन की तारीख के अंदर हुआ जो डॉक्यमेंटेड है हिस्टॉरिकली जिन लोगों ने रिगिंग की जिन लोगों ने मिनिपिलेट की अलेक्शन जिनोंने एंजिनिरिंग की और उन्होंने बाद में अड्मिशन की किताबे लिखी कही हैं इसके उपर डॉक्यमेंटेड पार्ट है हमारी हिस्टॉरिकली का तो वो क्या इमाजिनेशन थी इस मुलक के लोगों की या फिर किस तरह से जो रिफरेंडम हुए जयाल हक का रिफरेंडम हुआ तो उसक्क कौन से अदारे थे जो सपोर्ट कर रहे थे और ठपे लगा रहे थे जब जल मुशरफ का रिफरेंडम हुआ तो कौन से लोग थे जो ठपे लगा रहे थे और वोट डाल रहे थे या इस मुलक के लोग निकले बार और किसी खौफ औ खतर के बगैर वो गए और उन्होंने ये वोट डाले उसके बाद जो प्री एलेक्शन रिगिंग होती है ये भी डॉकिमेंटेड चीजें दुनिया में किस तरह की जाती है पूरी ताकत के साथ पाकिस्तानी सेना के जनरल चनाओं में दहंदली करने में जुटे हुए इसमें वोटिंग वाला दिन तो दूर पहले से ही वो ताकत लगा दी गए जिसमें आर्मी के जनरलों के हिसाब से चलने वाले सरकार लाई जा सकी इसके लिए विरोधियों को जेल में डालने, कोट से शुनाओं के लिए योग ठहराने और डराने धमकाने के तरीके सामने आ चुकें नवाज शरीफ ने एक जनरल का खुल कर नाम लिया है यह बिलकुल सच बात है, बिलकुल मेरे खेले के इसमें कोई शुबा नहीं है कि जनरल फैज हमीद साहब और उनकी जो टीम है, वो पूरी तरह से मुलविस है जो हमारे लोग तोड़े गए, हमारे जो कैंडिडेट्स हैं, उनसे निशान शेर के निशान चुड़वाने के लिए उनका किरदार है और उनको जीप का निशान तोड़वाने के लिए उनका किरदार है और उन लोगों को पार्टी छोड़ने पर मजबूर करने में उनका किरदार है बहुत सरे लोग छोड़ना नहीं चाहते थे लेकिन उनसे ये जबरदस्ती ये काम करवाया गया है विरोधियों को किनारे लगाने से लेकर रिश्वनाओं में कटर पंतियों मौलानाओं और हाफिस सहीद जैसे आतंकवादियों को नेता बनाने तक पाकिस्तानी सेना के जनरल जो चाह रहे हैं वही कर रहे हैं पाकिस्तान की फर्जी डेमोक्रेसी ऐसे ही चलती रही है जिसमें नेता गरी करना है तो आर्मी आर्मी कहना है आज तक बियारो पाकिस्तान में इमरान खान वहाँ की आर्मी के ने लाडले हैं जिने किसी भी कीमत पर पाकिस्तानी सेना नई सरकार में बिठाना चाहती है क्योंकि उसे लगता है कि इमरान खान के जरिये आदमी के जेनरलों की वो मनमर्जी चलेगी जो मनमर्जी दूसरी पार्टियों के सरकारों में चलती तो है लेकिन उतनी नहीं जितना वो चाहते हैं नवाज शरीफ के साथ पाकिस्तानी सेना की पटरी नहीं बैठी और बनी नहीं तो उन्हें जजों के जरिये इलेक्शन से ठीक पहले निकाल दिया गया अब उन्हें इलेक्शन से पहले जेल भेजने की तयारी है इसी तरह से पूर्व राश्रपती आसेफ अली जर्वदारी पर भी इलेक्शन से ठीक पहले केस खुलबा दिये गए इम्रान खान के रास्ते के हर कांटे को पाकिस्तानी सेना हटाने में जुटी है